नमस्कार दोस्तों, आज हम आपसे परवल का रेसिपी शेयर करूंगा जो खाने के लिए बहुत ही बढ़िया। जिसको आपको परवल खाना पसंद नहीं है, ये रेसिपी एक बार बना के देखिए। मेरा तरफ से आप हंड्रेड परसेंट हमेशा परवल खाएंगे। परवल का सब्जी में जो होता ना, कैलोरी भी जो होता ना, हंड्रेड ग्राम में आपको ट्वेंटी फोर ग्राम मिलता है। प्रोटीन भी जो है ना आपको हंड्रेड ग्राम में टू ग्राम मिलता है। कैल्शियम इसमें भरपूर होता है थर्टी ग्राम करीब। आपको इसको परवल को जो है ना इस तरह से आपको छील लेना है। छीलने के बाद में देखिए जो अंदर का जो सीड है ना इसको निकाल लेना है, क्योंकि इसमें स्टफिंग भरना है। स्टफिंग के लिए हम इधर क्या कहना पनीर का यूज़ किया हूँ। परवल कभी इस तरह से बनाइए, नहीं तो आप आलू का भी स्टफिंग इसमें भर सकते हैं, मगर जो इधर है ना हम पनीर का स्टफिंग भरूंगा जो खाने के लिए थोड़ा अच्छा रहेगा और हेल्दी भी रहेगा। इसके लिए इधर पनीर देखिए हम ग्रेट कर लिया हूँ। पनीर में मसाला में डालेंगे सिंपल सा मसाला, इसमें डालेंगे आपका थोड़ा सा चिली पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे इसमें गरम मसाला और थोड़ा सा नमक, और इसको अच्छा तरीका से आपको इस तरह से हाथ में मिक्स कर लेना है। आप एक बार परवल ज़रूर बनाइए, परवल बहुत ही अच्छा एक सब्जी होता है। इसमें विटामिन ए भी होता है, बी वन होता है, विटामिन बी टू भी इसमें होता है। अब इसमें क्या करेंगे ना, आपको फीलिंग इसमें भरना है जो पनीर का। इसको देखिए इस तरह से आपको पूरा अच्छा तरीका से पूरा भर लेना है। आपको जितना चाहे फीलिंग अच्छा तरीका से भर लीजिए। अब इसमें आलू का भी मसाला भर के बना सकते हैं, मगर इधर जो हम यूज़ किया हूँ ना पनीर का यूज़ किया हूँ, ठीक है। इस तरह से आपको टाइट करके भर लेना है ताकि अंदर से फिलिंग पूरा बराबर होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से आपको भर लेना है। इसको अब क्या करना है तो हल्का सा बैटर बनाना है, पतला सा बैटर, वो भी बेसन और थोड़ा सा मैदा से बनाना है। ये देखिए अच्छा तरीका से देखिए हो चुका है एकदम बढ़िया से, ये देखिए। अब इसको क्या करना, थोड़ा सा बेसन लेंगे और थोड़ा सा इसमें मैदा आपको ऐड करना है, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसको पानी डालकर आपको अच्छा तरीका से मिक्स कर लेना है। ज़्यादा आपको पतला नहीं करना और ज़्यादा थिक बैटर नहीं करना है, क्योंकि जस्ट खाली एक कोटिन ऊपर से लगना चाहिए ताकि जो स्टफिंग है ना बाहर से निकल ना जाए, ठीक है। अब देखिए स्टफिंग पूरा रेडी हो चुका है। अब इसको आपको इस तरह से डुबाना है। देखिए कितना पतला है और इसको थोड़ा सा गरम तेल में आपको एक का बाद इस तरह से छोड़ देना है। परवल जो होता है ना आपको कोलकाता साइड में बहुत ही फेमस होता है, उड़ीसा साइड में भी बहुत इसको लाइक करते हैं। आप एक बार ज़रूर बनाइए परवल, ये खाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये ज़्यादातर ना समर का टाइम में ये आपको मिलता है। अभी तो ये वेजिटेबल जो है ना परवल बारह महीना आपको मिलता, मार्केट में आप ले सकते हैं। अब इसको क्या करना, फ्राई कर लेना। ये देखिए जो मेरा परवल है देखिए फ्राई हो चुका है। इस तरह से आपको निकाल लेना, ठीक है। देखिए कितना बढ़िया फ्राई हुआ और स्टफिंग भी देखिए पूरा अंदर भरा हुआ है इस तरह से देखिए। और परवल जो पक चुका है, इसको आप पकाना नहीं है। एक कढ़ाई में थोड़ा सा आपको क्या करना है ना, ऑयल लेना है, ऊपर से साबुत जीरा डालेंगे और इसमें डालेंगे ना थोड़ा सा बारीक कटा हुआ ग्रीन चिली और थोड़ा सा गार्लिक है इसमें, थोड़ा सा जो लहसुन होता है ना बारीक कटा हुआ है। और इसमें डालेंगे बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छा तरीका से आपको पका लेना है। इंडियन जो रेसिपी होता है ना, आपको कोई खाना जब भी आप बनाएं तो मसाला को पहले अच्छा तरीके से भूनने से क्या होता है ना, मसाला का जो कच्चा स्मेल नहीं रहता और करी आपको बहुत ही टेस्टी बनता। अब इसमें देखिए जो ऑनियन का जो पेस्ट है इसको भी डाल के अच्छा तरीका से भून लिया हूँ और इसमें डाले थोड़ा सा ग्रीन चिली पेस्ट, इसको भी अच्छा तरीका से पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा आपका चिली पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर। अच्छा तरीके से आप इसको भूनना है। जब आप मसाला डालेंगे ना, क्या होता है, मसाला जब भूनेंगे ना थोड़ा ड्राई होता है, इसके लिए आपको थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड करना है और मसाला को आपको अच्छा तरीका से पकाना है। मसाला जितना अच्छा पकेगा खाना का फ्लेवर उतना अच्छा आएगा और बहुत ही बढ़िया होता है। अब देखिए मसाला मेरा ड्राई हो चुका है, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा पका लेंगे। अब ऊपर से इसमें देखिए टमाटर का पेस्ट इधर हम यूज़ किया हूँ। टमाटर का पेस्ट इधर देखिए दो टमाटर है, बड़ा साइज का टमाटर का पेस्ट कर लिया हूँ। अब इसको इसमें डाल लेना है। इसमें हम कोई काजू का यूज़ नहीं किया, कुछ नहीं करना है आपको। ऑनियन और टमाटर से बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनेगा। अब नॉनवेज खाना भूल जाएंगे इस तरह से ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर बनाइए देखिए। और इसमें स्वाद अनुसार नमक आपको ऐड कर देना है। अब मसाला को एक मिनट तक भूनना है। देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है और मसाला बहुत ही बढ़िया पका हुआ आप देख सक रहे होंगे। अब इसमें आपको क्या करना है, ग्रेवी जिस हिसाब से बनाना है उस हिसाब से आपको थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेना है जो ग्रेवी के लिए। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, थिक ग्रेवी बनाना है। ऊपर से डालेंगे ना क्या आपको गरम मसाला थोड़ा सा ऐड कर देंगे। गरम मसाला थोड़ा सा ऐड कीजिए और इसको हाई फ्लेम में पका लीजिए। ऊपर से हरा धनिया थोड़ा दे दीजिए। मसाला देखिए जो ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छा तरीका से बनकर रेडी है। अब जो फ्राई हुआ परवल है ना, अब इसको एक एक आपको डालना है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब परवल डाले इसको ज़्यादा नहीं हिलाना है, क्योंकि जो परवल है ना स्टफिंग अंदर बाहर से निकल जाएगा तो टूटने का चांस थोड़ा रहता है। तो आप इसको क्या करना, हल्का डाल के बस थोड़ा सा अब हल्का इस तरह से हिला देना है और गैस का फ्लेम जो है एकदम बंद कर देना है। देखिए स्टफिंग परवल का रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मज़ेदार एक कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।